प्रश्न तीन, निम्नलिखित व्यंजकों का गुणनखंड ज्ञात करें। प्रश्न तीन का पहला, तीन एक्स का घात चार माइनस दो सौ तैतालीस। तो प्रश्न क्या है, तीन एक्स का घात चार माइनस दो सौ तैतालीस। तो तीन एक्स का घात चार माइनस दो सौ तैतालीस, इसको क्या करना है, गुणनखंड करना है। तो देखिए तीन कॉमन लेंगे क्योंकि तीन से दो सौ तैतालीस कट जा रहा है इक्यासी बार में, ठीक है। इक्यासी तिया क्या होता है, दो सौ तैतालीस। तो तीन कॉमन ले लेंगे तो बचेगा यहाँ पे एक्स का घात चार और यहाँ पे बचेगा इक्यासी। इस तरह से देखिए तीन कॉमन ले लिए तो यहाँ पे तीन जब कॉमन ले लिए तो क्या बचा, एक्स का घात चार बच गया कोष्टक के अंदर, और इसमें से तीन निकाल लिए तो इक्यासी तिया होता है दो सौ तैंतालीस। तो इक्यासी यहाँ पे लिख लेंगे क्योंकि इक्यासी से तीन को गुना करेंगे तो क्या आ जाएगा, दो सौ तैंतालीस। तो तीन से दो सौ तैंतालीस को भाग देंगे तो आ जाएगा इक्यासी। तो तीन कॉमन ले लेंगे तो हो जाएगा तीन गुना एक्स का घात चार माइनस इक्यासी। अब हम इसको लिख सकते हैं तीन गुना एक्स का घात दो का घात दो माइनस नौ का घात दो। इस तरह हम इसको लिख सकते हैं। देखिए एक्स का घात चार है तो एक्स का घात चार को हम लिख सकते हैं एक्स का घात दो और पूरा पे घात दो, क्योंकि घात पे घात रहने पे गुना कर लेते हैं तो दो गुना दो क्या हो जाएगा, चार हो जाएगा। यानी एक्स का घात चार को हम लिख सकते हैं एक्स का घात दो और पूरा पे घात दो, और इक्यासी को हम लिख लेंगे नौ का वर्ग। ठीक है, इस तरह हम इसको लिख सकते हैं। तो इस तरह क्यों लिखेंगे, तो इस तरह हम इसको A square minus B square के सूत्र पे लाने के लिए हम लिखेंगे। देखिए A square minus B square, A square minus B square, तो A square minus B square बराबर होता है ए प्लस बी गुना ए माइनस बी। देखिए ए के जगह पे है एक्स स्क्वायर और बी के जगह पे है नौ, तो A square minus B square, A square minus B square बराबर ए प्लस बी गुना ए माइनस बी। तो A square minus B square की जगह पे क्या लिख लेंगे, ए प्लस बी गुना ए माइनस बी। तो हम लिखेंगे यहाँ पे तीन गुना एक्स स्क्वायर प्लस नौ गुना एक्स स्क्वायर माइनस नौ, इस तरह हम इसको लिख लेंगे। ठीक है, देखिए A square minus B square बराबर ए प्लस बी गुना ए माइनस बी, इस तरह हम इसको लिख लेंगे। अब अब हम इसको लिख सकते हैं एक्स स्क्वायर प्लस नौ, इसको हम इसी तरह रहने देंगे और इसको हम लिख लेंगे एक्स स्क्वायर माइनस तीन का स्क्वायर, इस तरह लिख सकते हैं। देखिए नौ किसका वर्ग है, तीन का, नौ किसका वर्ग है, तीन का, तो एक्स स्क्वायर माइनस तीन का वर्ग हम लिख सकते हैं नौ को। ठीक है, क्यों लिखेंगे, क्योंकि यहाँ पे A square minus B square के सूत्र पे आ गया है। देखिए A square minus B square, तो ए के जगह पे एक्स है, बी के जगह पे तीन है, तो A square minus B square बराबर क्या होता है, तो A square minus B square बराबर होता है ए प्लस बी गुना ए माइनस बी। देखिए A square minus B square बराबर ए प्लस बी गुना ए माइनस बी, तो हम लिख लेंगे तीन गुना एक्स स्क्वायर प्लस नौ, तीन गुना एक्स स्क्वायर प्लस नौ, ठीक है, इसको इसी तरह रहने देंगे। और यहाँ पे हो गया A square minus B square बराबर लिख लेंगे ए प्लस बी गुना ए माइनस बी। ठीक है, A square minus B square बराबर ए प्लस बी गुना ए माइनस बी, यानी एक्स प्लस तीन गुना एक्स माइनस तीन, इस तरह लिख लेंगे। ठीक है, अब यहाँ पे मंझला कोष्टक को हटा देंगे तो तीन गुना, क्योंकि सब गुना में है तो मंझला कोष्टक को हटा देंगे, तो तीन गुना एक्स स्क्वायर प्लस नौ गुना एक्स प्लस तीन गुना एक्स माइनस तीन, तो इसका उत्तर आ चुका है तीन गुना एक्स स्क्वायर प्लस नौ गुना एक्स प्लस तीन गुना एक्स माइनस तीन। तो प्रश्न तीन का पहला इस तरह हल करेंगे।
प्रश्न दूसरा, नौ एक्स स्क्वायर बाई माइनस चार बाई क्यू। तो दूसरा प्रश्न क्या है, नौ एक्स स्क्वायर बाई माइनस चार बाई क्यू, ठीक है। तो यहाँ पे बाई कॉमन ले लेंगे, क्या कॉमन लेंगे, बाई। क्यों बाई कॉमन लेंगे, क्योंकि देखिए बाई यहाँ पे है, बाई का घात कुछ नहीं है तो एक है, यानी यहाँ पे बाई है, यहाँ पे बाई का घात तीन है, तो बाई को हम कॉमन ले लेंगे। तो बाई जब कॉमन हो गया तो नौ एक्स स्क्वायर यहाँ पे बच गया, बाई कॉमन हो गया, देखिए बाई क्यू है तो बाई कॉमन ले लिए तो क्या बचा, चार बाई स्क्वायर। तो बाई कॉमन ले लिए तो बच गया नौ एक्स स्क्वायर माइनस चार बाई स्क्वायर, ठीक है। ये दोनों में से बाई कॉमन ले लिए हैं तो यहाँ पे जब बाई कॉमन ले लिए तो यहाँ पे क्या बचा, नौ एक्स स्क्वायर, और इसमें से बाई कॉमन ले लिए तो यहाँ पे बाई का घात तीन है तो बाई का घात दो बचेगा, ठीक है। इस तरह लिख लेंगे तो हो जाएगा बाई। अब यहाँ पे मंझला कोष्टक लगाएंगे तो देखिए नौ एक्स स्क्वायर को हम लिख सकते हैं तीन एक्स का होल स्क्वायर, और चार बाई स्क्वायर को हम लिख सकते हैं दो बाई का होल स्क्वायर। नौ एक्स को हम क्या लिख लेंगे, नौ एक्स स्क्वायर को हम लिख लेंगे तीन एक्स का होल स्क्वायर। देखिए नौ किसका वर्ग है, तीन का, नौ तीन का वर्ग है, तो नौ एक्स स्क्वायर को हम क्या लिख लेंगे, तीन एक्स का होल स्क्वायर माइनस चार बाई स्क्वायर को हम क्या लिख लेंगे, दो बाई का होल स्क्वायर, ठीक है, चार दो का वर्ग है। तो इस तरह हम क्यों लिखेंगे, क्योंकि A square minus B square के सूत्र पे इसको लाना है। तो A square minus B square बराबर होता है ए प्लस बी गुना A minus B, A plus B Guna A minus B. देखिए A square minus B square, A square minus B square, तो ए के जगह पे तीन एक्स है, बी के जगह पे दो बाई है, तो A square minus B square बराबर ए प्लस बी गुना ए माइनस बी। तो हम लिख लेंगे बाई बाई गुना तीन एक्स प्लस दो बाई गुना तीन एक्स माइनस दो बाई। तो देखिए A square minus B square बराबर ए प्लस बी गुना ए माइनस बी, ठीक है। तो बाई गुना तीन एक्स प्लस दो बाई गुना तीन एक्स माइनस दो बाई लिख लेंगे। तो A square minus B square बराबर हो गया ए प्लस बी गुना ए माइनस बी।